तो दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम है आकाश। तो दोस्तों आज की इस video में हम लोग बात करने वाले हैं फलों के बिजनेस के बारे में। दोस्तों फलों का बिजनेस करने के लिए किसी भी प्रकार का शैक्षणिक डिग्री की आवश्यकता नहीं होती है और इस बिजनेस को कम पढ़े लिखे लोग या बिना पढ़े लिखे लोग भी शुरू कर सकते हैं। तो अगर आप भी फलों का बिजनेस करना चाहते हैं तो आप इस बिजनेस को दो प्रकार से कर सकते हैं। एक तो आप इसे होलसेल में कर सकते हैं, दूसरा रिटेल में कर सकते हैं। दोनों प्रकार से कर सकते हैं एक ही दुकान डाल के, ठीक है। और दोस्तों इस बिजनेस की खास बात यह है कि इसे आप कम इन्वेस्टमेंट के साथ भी शुरू कर सकते हैं और फलों का डिमांड हमेशा मार्केट में बना हुआ रहता है। तो अगर आप भी फलों का बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं तो ये आपके लिए फ़ायदेमंद ही होगा, नुकसान किसी तरह से भी आपका नहीं होने वाला है। बस ये वीडियो आप कंप्लीट देख लीजिएगा तो हर एक चीज़ आपको समझ में आ जाएगा कि फलों का होलसेल दुकान हम लोग कैसे शुरू कर सकते हैं, इसके लिए माल हम लोग कहाँ से मंगवाएंगे, उसको बेचेंगे कैसे, इसके लिए कौन कौन से सामान की आवश्यकता होगी फलों का होलसेल दुकान शुरू करने के लिए, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा, जैसे कि इन्वेस्टमेंट कितना लगेगा और कमाई कितना होगा। तो वीडियो को अगर अंत तक देखते हैं तो हर एक चीज़ का आपको बारीकी से जानकारी पहुंच जाएगा और आप भी एक फलों का होलसेल दुकान स्टार्ट कर सकते हैं और उसमें अच्छे से कारोबार आप कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों फलों का अगर दुकान आपको स्टार्ट करना है, यानी कि होलसेल दुकान स्टार्ट करना है, थोड़ा सा बड़े लेवल पर स्टार्ट करना है, बाकी और जो दुकानें रहेंगी उसको आपको माल सप्लाई करना है, तो इसके लिए आपको सबसे पहले तो एक सब्जी मंडी में या फिर फल मंडी जो भी आपके उधर हो वैसा कुछ जहाँ पर ज़्यादा फल मिलता है, ज़्यादा सब्जियाँ मिलती है, वहाँ पर आपको एक लोकेशन देख लेना है उन उन जगहों पर, ठीक है, वहीं पर आपको ये दुकान स्टार्ट करना है। तो ये तो होगी लोकेशन की बात। उसके बाद आपको क्या करना है कि जहां पर आपने लोकेशन देखा है वहां पर आपको एक रूम लेना पड़ेगा। कम से कम 200 से 300 स्क्वायर फीट का अगर रूम हो तो अच्छा रहेगा। इतना बड़ा रूम क्यों चाहिए आपको? क्योंकि आप उसमें माल भी रखेंगे बहुत ज़्यादा भारी मात्रा में, ठीक है, तो इसलिए आपको थोड़ा सा बड़ा रूम लेना पड़ेगा। उसके बाद इस दुकान में आपको कुछ कुछ सामान की ज़रूरत पड़ेगी, जैसे कि सबसे पहला तो आपको एक वजन करने वाला मशीन की ज़रूरत पड़ेगी, तो उस मशीन को आप ले लीजिएगा थोड़ा सा बड़ा साइज में। आप थोड़ा सा ज़्यादा ज़्यादा मात्रा में फल को वजन करेंगे, माल आएगा तब भी और जब उसको बेचना है तब भी। उसके बाद आपको एक काउंटर भी चाहिए होगा, तो काउंटर भी आपको लेना होगा और लगभग 20-30 कैरेट आपको चाहिए होगा। तो कैरेट किसको बोलते हैं? जिसमें हम लोग फल को भर के रखते हैं, ठीक है, तो वो कैरेट भी आपको काफ़ी मात्रा में चाहिए होगा। और दोस्तों रूम जब आप लें तब उसका एग्रीमेंट जरूर से करवा लें, ठीक है। एग्रीमेंट अगर आप करवा लेते हैं तो आप पूरी तरीके से सिक्योर हो जाते हैं, जितने दिन का एग्रीमेंट रहता है उतने दिन तक बिजनेस वहां पर करने के लिए। तो आपने लोकेशन चुनाव कर लिया, उसके बाद आपने वहां पर रूम भी ले लिया, रूम में सामान भी ले लिया। उसके बाद आपको क्या करना है, लाइसेंस लेना है। तो लाइसेंस कौन सा लगेगा इस बिजनेस को स्टार्ट करने के लिए? तो आप एक शॉप में इस बिजनेस को स्टार्ट कर रहे हैं तो आपको एक लाइसेंस चाहिए होगा, शॉप एंड इस्टेब्लिशमेंट। तो शॉप एंड इस्टेब्लिशमेंट एक्ट के तहत आपको अपने बिजनेस का रजिस्ट्रेशन करवाना होगा, यानी कि अपनी दुकान का रजिस्ट्रेशन करवाना होगा। तो कुछ मामूली से पैसे देकर आप इस रजिस्ट्रेशन को करवा सकते हैं। अब दोस्तों हम लोग बात करते हैं कि होलसेल में तो हम लोग शुरू कर लेंगे इसको, मतलब कि भारी मात्रा में हम लोग माल तो मंगवा लेंगे, लेकिन मंगवाएंगे कहाँ से? सबसे बड़ा प्रॉब्लम यहाँ आता है, लोगों को माल नहीं मिल पाता अच्छे अच्छे क्वालिटी का और सस्ते दाम में। तो इसके लिए दोस्तों आप अपने नज़दीकी किसी मार्केट से मत लीजिए माल, ठीक है, आपको बाहर से लेना है। जैसे कि हिमाचल प्रदेश, कश्मीर, ये सब में क्या होता है कि बहुत सारे फल लगते हैं, जैसे कि सेब हो गया, नारंगी और भी बहुत सारे जितने सारे फल होते हैं ज़्यादातर ठंडे प्रदेश में होते हैं। और नारंगी के लिए जैसे आप महाराष्ट्र संपर्क कर सकते हैं, महाराष्ट्र में नारंगी बहुत ज़्यादा होता है। सेब के लिए आप हिमाचल प्रदेश या कश्मीर और भी इसी तरह के अलग-अलग फलों के लिए अलग-अलग राज्य हैं, ठीक है। तो उन राज्यों से आपको कांटेक्ट करना है, वहाँ पर जो डिस्ट्रीब्यूटर रहते हैं जो उसको भेजते हैं तो उनसे संपर्क करना है। तो आपको डायरेक्ट वो वहाँ से गाड़ी से माल भेज देंगे। तो सबसे पहला क्या करना है कि उन लोगों से कांटेक्ट करना है कि कौन ऐसा सप्लाई देता है माल। अब दोस्तों अगर दुकान आप स्टार्ट कर लिए हैं और माल भी आपका मान लीजिए कि आ चुका है, उसके बाद आपको क्या करना है कि आपको कम से कम एक से दो वर्कर रखना है अपने अंडर, क्योंकि आप सारा काम अकेले नहीं कर सकते हैं, ठीक है। इसलिए आपको दो कम से कम वर्कर रखने चाहिए और आप अगर आपका इन्वेस्टमेंट कम है तो आप एक भी रख सकते हैं, उससे भी काम चला सकते हैं। अब बात आ जाता है दोस्तों कि माल हम लोग कहाँ बेचेंगे, यानी कि जो हम लोग फल मंगवाए हैं उसको बेचेंगे कैसे। उसको अगर बेचेंगे नहीं तो वो तो जल्दी जल्दी ख़राब हो जाएगा, तो उसको बेचना कैसे है। आपके जितने ज़िले में फल के छोटे मोटे होलसेलर है तो उनको सप्लाई करना स्टार्ट करिए, ठीक है। या फिर जो ठेले वाले रहते हैं, जो दुकानदार रहते हैं फल के, सब्जियों के, उनको धीरे धीरे देना स्टार्ट करिए। तो उसके बाद आपका कस्टमर धीरे धीरे और भी बनना स्टार्ट हो जाएगा और आपका माल आराम से बिकना शुरू हो जाएगा। तो जितने दामों में आपने माल खरीदा है उनसे कुछ रुपए जो है अपने पास बचा के बाकी आपको रिटेल में बेचने के लिए दुकानदारों को दे देना है, ठेले वालों को दे देना है। जो लोग भी फलों का दुकान डाल के रास्ते में या फिर और भी जगहों में बेचते हैं उनको सप्लाई करना है धीरे धीरे। अब दोस्तों हम लोग कुछ सावधानियों के बारे में जानते हैं, अगर उसको आप ध्यान में नहीं रखते हैं तो आपको भारी लॉस हो सकता है। सबसे पहले क्या कि उधार में बहुत ज़्यादा सामान आपको नहीं लेना है, उधार में बहुत ज़्यादा आपको सामान नहीं देना है, थोड़ा बहुत होता है ठीक है, लेकिन बहुत ज़्यादा आपको उधार में ना तो सामान मंगवाना है ना ही देना है, उससे आपको लॉस हो सकता है। दूसरा, आप जितनी भी माल आए तो कोशिश करें कि उसको जल्दी से जल्दी सेल कर दें, ठीक है, नहीं तो क्या होगा कि वो कुछ दिन में ख़राब होना स्टार्ट हो जाएगा। तो उन बातों का आपको ध्यान रखना है। इसके साथ ही आपको मौसमी फल बेचना है, यानी कि जैसे कि गर्मी के सीज़न में कौन-कौन सा फल होता है, जैसे कि आम होता है, अनारस होता है, अंगूर, ये सब जो है गर्मियों के फल है। तो ठंड में इसी तरह के बहुत सारे फल आते हैं, बरसाती फल बहुत सारे रहते हैं। तो मौसम के हिसाब से देख के आपको फल मंगवाना है, ठीक है, तब आपका बिक्री जो है ज़्यादा अच्छा रहेगा। अब दोस्तों हम लोग बात करते हैं कि फल का होलसेल दुकान स्टार्ट करने के लिए हम लोग का इन्वेस्टमेंट कितना लगेगा। तो एक दुकान को आप जब लेते हैं किराए पर तो कम से कम उसको एडवांस में पंद्रह से बीस हज़ार रुपये देना होता है, ठीक है। तो मान लेते हैं कि बीस हज़ार रुपये ने हम लोगों ने एक रूम लिया जो करीब 200 से 300 स्क्वायर फीट है किसी सब्जी मंडी या फिर फल मंडी में। उसके बाद कम से कम दो वर्कर रखा है आपने दस दस हज़ार करके, ठीक है, अपने एरिया के मुताबिक भी होता है, लेकिन मैं अपने एरिया का बता रहा हूँ आपको कि दस दस हज़ार करके दो वर्कर रखा है, तो उसका भी कॉस्ट आपको लगभग एक महीने में बीस हज़ार पड़ेगा।
और पचास हज़ार का करीब आपने सामान अपनी दुकान में डाला है, जैसे कि काउंटर हो गया और भी छोटे मोटे जो कुर्सियाँ वगैरह होंगी जो जिसमें आप बैठ के बेचेंगे वो सब वगैरह मिला के कम से कम पचास हज़ार रुपये, और एक लाख का आपने सामान ले लिया है, ठीक है, मतलब कि माल ले लिया है, जो फल वगैरह होता है उसको मंगवाए हैं एक लाख रुपए का। तो टोटल इन्वेस्टमेंट आपका कितना लगेगा, लगभग एक लाख नब्बे हज़ार, ठीक है, या फिर दो लाख लग सकता है। तो दो लाख के इन्वेस्टमेंट से आप इस बिजनेस को शुरू कर सकते हैं। अगर आपके एरिया में रूम का प्राइस ज़्यादा है, लेबर का प्राइस ज़्यादा है, तो हो सकता है आसपास में भी हो तीन लाख तक भी जा सकता है, ठीक। तो आपके एरिया के अकॉर्डिंग भी वो डिपेंड करता है कि आपका उधर अगर इस बिजनेस को स्टार्ट करना चाहें तो कितना पैसा लगता है। मैं यहाँ पर आपको गारंटी नहीं बता रहा हूँ, एक उदाहरण मैंने आपको दिया। अब चलिए हम लोग जानते हैं कि इस बिजनेस से हम लोग का कमाई कितना होगा। तो अगर एक दिन में तीन सौ किलो आप माल सप्लाई कर देते हैं, यानी कि बेच देते हैं, माल को सेल कर देते हैं एक दिन का, ठीक है, और एक किलो पर मात्र आपको तीस रुपये बच रहा है, कोई भी फल आप बेच रहे हैं उसमें आपको तीस रुपये बच रहा है, ठीक है, और आपने एक दिन में कितना फल बेच दिया, करीब तीन सौ किलो, तो उसमें आपको फ़ायदा कितना हो जाएगा, नौ हज़ार रुपये का एक दिन में, ठीक है। तो डेली का अगर नौ हज़ार आप कमाते हैं तो महीने में करीब आप दो लाख सत्तर हज़ार के करीब इससे कमा सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो इन्वेस्टमेंट आपने कितना किया, लगभग दो लाख के करीब, और आप कमा रहे हैं महीने में दो लाख सत्तर हज़ार, ठीक है, तो बहुत ही अच्छा खासा है, आपका सत्तर हज़ार बच गया। अब दूसरे महीने से क्या होगा कि इन्वेस्टमेंट आपका कम लगेगा और कमाई अच्छा खासा होगा। तो दोस्तों ये मैंने एक उदाहरण दिया आपको कि इस प्रकार से आप कमा सकते हैं। तो अपने एरिया के अकॉर्डिंग आप कमाएंगे, जितना भी आपका इन्वेस्टमेंट रहेगा, जिस प्रकार से आप माल को सेल कर पाते हैं, जैसे बढ़िया बढ़िया माल आप मंगवाते हैं, तो उस प्रकार के बहुत सारे रीजन होते हैं, उस हिसाब से आपका कमाई भी होगा, आपका इन्वेस्टमेंट भी होगा। तो ठीक है, अपने हिसाब से भी आप इस बिजनेस को स्टार्ट कर सकते हैं। मैं एक उदाहरण दिया यहाँ पर आपको और बताया कि आप कैसे एक फल का होलसेल बिजनेस शुरू कर सकते हैं, वो भी एक मात्र दुकान डाल के। ठीक है दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको पसंद आया, ये आइडिया आपको अच्छा लगा तो हमें एक कमेंट करिएगा, प्यारा सा वीडियो को लाइक कीजिएगा, और अगर किसी और को ये जानकारी चाहिए तो उसको शेयर भी कर सकते हैं। तो ठीक है दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम, नमस्ते।